Hello friends, welcome back to Edu Hub. कल हमारा टॉपिक था राजस्थान के लोक देवता के ऊपर, जिसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। ठीक है, Playlist के अंदर राजस्थान कल्चर का जो Playlist है उसके अंदर आप वो वीडियो देख सकते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स वो है राजस्थान की लोक देवियाँ। कल हमने वही किया था पूरा कि राजस्थान के हमने लोक देवता और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ा था। आज भी हम वही पैटर्न पे स्टार्ट करेंगे इस टॉपिक को। इस एक ही वीडियो के अंदर राजस्थान के जितने भी लोक देवियां हैं उन सब के बारे में हम डिस्कस कर लेंगे और इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी बनते हैं उन सबको हम देख लेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वो हुए हैं जो पहले पेपर में आए हुए हैं और वो भी हैं जो संभावित हैं, जो पेपर में आ सकते हैं। ठीक है, तो ये भी एक राजस्थान कल्चर का टॉपिक है, राजस्थान के लोक देवियाँ। हमारे जो राजस्थान के अंदर कहाँ कहाँ पे कितने कहाँ कहाँ किस किस ज़िले से कौन कौन सी लोक देवियाँ जो है वो हैं, उन सबको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसका शॉर्ट नोट्स पहले मैं आपको बताना चाहूँगा। लोक देवियों के बारे में क्या होगा, जो जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर के अंदर, तो लोक देवियों का जनरली ये पूछा जाता है कि ये जो लोक देवी है ये किस वंश की कुल देवी है, पहला जनरल ये क्वेश्चन होता है। दूसरा, ये लोक देवी जो है, मतलब कोई भी एक लोक देवी दे दिया जाएगा आपको और ये पूछा जाएगा ये किस जिले से है या किस गांव से है। दो, तो ये दो चीज़ें ही इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। ठीक है, एक तो ये किस वंश की कुल देवी है और दूसरा ये किस जिले से है। तो मैंने जो ये पूरा वीडियो बनाया है इसी चीज़ को देखते हुए बनाया है कि आपको ये क्लियर रहे। हर एक लोक देवी के ऊपर मैंने उनका जिला और वंश जो है वो ऐड किया है। प्लस हाँ, एक मेला भी इम्पोर्टेंट है कि जो इन लोक देवियों का जो मेला है वो कब होता है, तो मैंने वो मेला भी ऐड किया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने बहुत सही तरीके से इसको बनाने की कोशिश की है। तो आप इस वीडियो को एक बार देखें जिससे आपको भी ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगा। Let's start करते हैं आज हम राजस्थान की लोक देवियाँ। राजस्थान की लोक देवियाँ के अंदर सबसे पहला है कैला देवी। कैला देवी का मंदिर कहाँ पे है? करौली के अंदर। ठीक है, कैला देवी को आप ऐसे याद कर सकते हो करौली से, कैला देवी क और करौली का भी क, तो इन दोनों ये साउंड एक जैसा हो रहा है। तो कैला देवी है करौली, करौली के मीनाओं की आराध्य देवी है। गीत कौन सा है? लांगुरिया गीत। करौली के यादव वंश की कुल देवी है। ठीक है, वही बात, जो कैला देवी है वो करौली के यादव वंश की कुल देवी है। कैला देवी का जो मंदिर है वो त्रिकुट पर्वत पर बना हुआ है। नवरात्रा में यहाँ पे विशाल लखी मेला भरा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि लखी मेला कहाँ भरा जाता है तो आपको बताना है करौली के अंदर कैला देवी माता की आराधना में। कब? नवरात्रा में लखी मेला भरा जाता है। ठीक है, काली सील नदी के किनारे पे ये मंदिर स्थित है। कौन सा? केला देवी का जो मंदिर है करौली के अंदर काली सील नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, मेला लगता है चैत्र कृष्ण अष्टमी को। कब लगता है? चैत्र कृष्ण अष्टमी को। तो ये केला देवी जो लोक देवी है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। एक बार से इसका क्विक रिव्यू में क्या क्या है। केला देवी कहाँ से है? करौली से है। मीनाओं की आराध्य देवी है। गीत कौन सा गाया जाता है? लांगुरिया गीत गाया जाता है। केला देवी यादव वंश की कुल देवी है। केला देवी का मंदिर त्रिकुट पर्वत पर है। केला नवरात्रा में विशाल कौन सा मेला भरा जाता है? लखी मेला भरा जाता है। केला देवी का विशाल लखी मेला भरा जाता है। ठीक है, कौन सी नदी किनारे? काली सील नदी किनारे। और मेला कब लगता है? चैत्र कृष्ण अष्टमी को मेला लगता है। अब जाते हैं हम करणी माता। करणी माता का जन्म जोधपुर के सुआप गांव में हुआ था। कहाँ हुआ था? जोधपुर के सुआप गांव में। ठीक है, इनके पिता का नाम है मेहाचारण, माता का नाम है देवल। उपनाम क्या है? चूहों की देवी, चारणों की कुलदेवी, बीकानेर के राठौड़ों की आराध्य देवी। ठीक है, करणी माता का जन्म कहाँ हुआ है? जोधपुर के सुआप गांव में। पिता कौन है? मेहाचारण। माता कौन है? देवल। उपनाम क्या है? चूहों की देवी, चारणों की कुलदेवी, बीकानेर के राठौड़ों की आराध्य देवी है ये। ठीक है, क्लियर। मंदिर कहाँ पे है? देशनोक बीकानेर के अंदर। सफेद चूहों को क्या कहा जाता है? काबा। सफेद चूहों को काबा कहा जाता है। चारण समाज इन्हें अपना पूर्वज मानते हैं। किसको? सफेद चूहों को। करणी माता की जो इष्ट देवी थी वो कौन थी? तेमड़ा राय। करणी माता की जो इष्ट देवी थी या करणी माता जिनकी शिष्या थी वो थी तेमड़ा राय। करणी माता को सफेद चिल का अवतार माना जाता है। करणी माता को सफेद चिल, कौन सा चिल? सफेद, सफेद चिल का अवतार माना जाता है। मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव करणी माता ने ही रखी थी। मेहरानगढ़ जो दुर्ग है ना, उसकी नींव करणी माता ने रखी थी। करणी माता का बचपन का नाम है रिद्धि बाई। क्या नाम है? रिद्धि बाई। मेला कब बढ़ता है करणी माता का? नवरात्रों में। नवरात्रे कब होते हैं? दो नवरात्रे होते हैं भारत में, चैत्र और आश्विन मास में। राव बीका ने इनके आशीर्वाद से ही जांगल प्रदेश, जांगल प्रदेश कौन सा हो गया? बीकानेर। बीकानेर को ही जांगल प्रदेश कहा जाता है महाभारत काल से। ठीक है, तो बीकानेर बसाया, राठौड़, बीकानेर में राठौड़ वंश की स्थापना की। राव बीका ने करणी माता के आशीर्वाद से ही जांगल प्रदेश या जांगल क्षेत्र में राठौड़ वंश की स्थापना की। इनकी मृत्यु कहाँ पे हुई थी? घिनेरों की तलाई पर। घिनेरों की जो तलाई है वहाँ पे इन्होंने इनकी मृत्यु हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम करणी माता का एक क्विक रिव्यू कर लेते हैं। करणी माता का मंदिर कहाँ पे, करणी माता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पे है? देशनोक के अंदर है।
करणी माता का जन्म जोधपुर के सुआप गांव में, कहाँ पे? जोधपुर के सुआप गांव में। पिता मेहाचारण और माता देवल। ठीक है, उपनाम क्या क्या है? चूहों की देवी, चारणों की कुल देवी और बीकानेर के राठौड़ों की आराध्य देवी। फिर आता है मंदिर कहाँ पे है? देशनोक बीकानेर के अंदर। सफ़ेद चूहे जो होते हैं उनको क्या कहा जाता है? काबा कहा जाता है। चारण समाज के जो पूर्वज मानते हैं, चारण समाज जो है वो काबा को अपने पूर्वज मानते हैं। करणी माता की इष्ट देवी कौन थी? तेमड़ा राय। करणी माता को सफ़ेद चील का अवतार माना जाता है। मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव जो है वो करणी माता ने रखी थी। बचपन का नाम है करणी माता का रिद्धि बाई। मेला नवरात्रों में चैत्र व आश्विन मास में भरा जाता है। राव बीका ने इन्हीं के आशीर्वाद से जांगल क्षेत्र में राठौड़ वंश की स्थापना की थी। इनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? गिनेरों की तलाई पर। ठीक है, क्लियर है फ्रेंड्स। दो लोक देवियां हमने पढ़ लिया है, केला देवी और करणी माता। तीसरा है जीन माता। जीन माता जो है वो कहाँ से है? रेवासा सीकर से। कहाँ से है? रेवासा सीकर। सीकर के चौहानों की कुल देवी है कौन? जीन माता। जीन माता सीकर के चौहानों की कुल देवी है। जीन माता का जो मंदिर कहाँ पे है? हर्ष की पहाड़ी सीकर में है। जीन माता का मंदिर हर्ष की पहाड़ी सीकर के अंदर है। मंदिर का निर्माण पृथ्वीराज चौहान के काल में राजा हटड़ ने कराया था। ठीक है, ये पूछा जा सकता है कि जीन माता मंदिर का किसने कराया था, निर्माण किसने कराया था? तो जीन माता जो मंदिर है उसका निर्माण राजा हटड़ ने कराया था। जीन माता के मंदिर में 2.5 प्याला मदिरा चढ़ाई जाती है, 2.5 प्याला मदिरा चढ़ाई जाती है। मेला वही नवरात्रों में, चैत्र व आश्विन नवरात्रों में मेला भरा जाता है। उपनाम क्या है? मधुमक्खियों वाली देवी। लोकगीत क्या है? चिरंजा। और सबसे लंबा लोकगीत है इनका, इनका जो लोकगीत है वो सबसे लंबा लोकगीत है। किसका? जीन माता का। ठीक है, ये क्वेश्चन आता है इसलिए इसको ध्यान रखना आप, इसलिए मैंने इसको बहुत इंपॉर्टेंट इसके अंदर इंक्लूड किया है कि जीन माता का मंदिर है रेवासा सीकर के अंदर। जीन माता का जो लोकगीत है वो है चिरंजा और सबसे लंबा लोकगीत है, लोक देवियों के अंदर सबसे लंबा लोकगीत किसका है? जीन माता का है। ठीक है, तो एक बार क्विक रिव्यू करते हैं जीन माता को। जीन माता कहाँ पे है? रेवासा सीकर के अंदर। सीकर के चौहानों की कुल देवी है। मंदिर है हर्ष की पहाड़ी सीकर के अंदर। हर्ष इनके भाई का नाम था, इसलिए वो पहाड़ी का नाम हर्ष की पहाड़ी हो गई है। हर्ष की पहाड़ी कहाँ पे है? सीकर के अंदर है। मंदिर का निर्माण कब हुआ था? पृथ्वीराज चौहान के काल में और राजा हटड़ ने कराया था। ठीक है, जीन माता के मंदिर में 2.5 प्याला मदिरा चढ़ाई जाती है। मेला जो है नवरात्रों में चैत्र व आश्विन दोनों नवरात्रों के अंदर मेला भरा जाता है। उपनाम क्या है? मधुमक्खियों वाली देवी। और लोकगीत कौन सा है? चिरंजा। और यह एक सबसे लंबा लोकगीत है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट जो है वो है शीतला माता। सील की डुंगरी चाकसू जयपुर के अंदर है। शीतला माता का मंदिर कहाँ है? शीतला माता का मंदिर सील की डुंगरी चाकसू जयपुर के अंदर है। इसका निर्माण किसने कराया? शीतला माता मंदिर का निर्माण माधो सिंह ने कराया, महाराज माधो सिंह ने कराया। किसने कराया? महाराज माधो सिंह ने। शीतला माता का मंदिर है कहाँ पे? शीतला माता का मंदिर सील की डुंगरी चाकसू के अंदर है। शीतला माता तो सील और कहाँ पे? चाकसू जयपुर के अंदर है। ठीक है फ्रेंड्स, निर्माण माधो सिंह ने कराया था। उपनाम क्या है? चेचक निवारक देवी, बच्चों की संरक्षिका, महामाई। ठीक है, क्या क्या उपनाम है? चेचक निवारक देवी, बच्चों की संरक्षिका, महामाई। मेला चित्र कृष्ण अष्टमी, चैत्र कृष्ण अष्टमी को मेला लगता है। इनका वाहन क्या है? गधा है। इनका वाहन जो है वो गधा है। पुजारी कौन है? कुम्हार। बांझ स्त्रियां संतान प्राप्ति हेतु इनकी पूजा करती है। किनकी? शीतला माता की। इस दिन लोग क्या खाते हैं? बासोड़ा खाते हैं। ठीक है, एक दिन पहले खाना बना लेते हैं और उस दिन घर में चूल्हा नहीं जलाते हैं और वो ठंडा खाना ही खाते हैं। ठंडा या बासोड़ा खाना आप कह सकते हो। प्राचीन मंदिर है कागा गांव जोधपुर के अंदर। खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। एकमात्र ऐसी लोक देवी है जिनकी खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है, वो कौन है? शीतला माता। ठीक है, एक बार क्विक रिव्यू करते हैं शीतला माता को। शीतला माता का मंदिर कहाँ पे है? सील की डुंगरी चाकसू जयपुर के अंदर है। इनका निर्माण किसने कराया था? माधो सिंह ने कराया था। उपनाम क्या है? चेचक की देवी, बच्चों की संरक्षिका या महामाई। मेला कब लगता है? चैत्र कृष्ण अष्टमी को। ठीक है, शीतला माता का वाहन क्या है? गधा। पुजारी कौन होते हैं? कुम्हार। बांझ स्त्रियां संतान प्राप्ति के लिए शीतला माता की पूजा करती है। इस दिन लोग बासोड़ा खाते हैं, यानी घर में चूल्हा नहीं जलेगा और ठंडा खाना ही खाया जाता है। शीतला माता का जो प्राचीन मंदिर है वो कहाँ पे है? कागा गांव जोधपुर में है। शीतला माता का प्राचीन मंदिर जोधपुर के कागा गांव के अंदर है। ठीक है, खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। एकमात्र लोक देवी जिसकी खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है शीला देवी। शीला देवी कहाँ से है? आमेर से। शीला देवी कहाँ पे है? आमेर में। जयपुर के कछवाहा वंश की इष्ट देवी है। कौन? शीला देवी। ठीक है, शीला देवी है आमेर में, जयपुर के कछवाहा वंश की इष्ट देवी। अष्टभुजा प्रतिमा है, मतलब 8 भुजाएं हैं, अष्टभुजा प्रतिमा है। महाराज मानसिंह प्रथम ने बंगाल विजय के पश्चात केदार को हराकर लेकर आए थे। कहाँ से लेकर आए? बंगाल से लेकर आए थे। कौन? मानसिंह प्रथम।
शीला देवी कहाँ से है? आमेर से है। शीला देवी का मंदिर आमेर दुर्ग के अंदर है, ठीक है, आमेर के जो दुर्ग है उसके अंदर है शीला देवी का मंदिर। जयपुर के कछवाहा वंश की ये इष्ट देवी है। कौन सा? जयपुर के संस्थापक कौन है? कछवाहा वंश, उनकी इष्ट देवी है। अष्टभुज प्रतिमा है। महाराज मानसिंह प्रथम ने बंगाल विजय के पश्चात केदार को हराकर लेकर आए थे, ठीक है, केदार को हराकर लेकर आए थे। नेक्स्ट आ जाते हैं हम खीमल माता, भीनमाल जालोर के अंदर। खीमल माता का मंदिर कहाँ पे है? भीनमाल जालोर। भीनमाल क्षेत्र की ये आदि देवी है। इसे शुभंकारी भी कहते हैं। मंदिर का निर्माण वर्मलाट ने कराया था, ठीक है। ये खीमल माता के लिए आपको केवल इतना ही ध्यान रखना है कि इनका मंदिर कहाँ पे है, तो ये मंदिर है इनका भीनमाल जालोर के अंदर। और भीनमाल क्षेत्र की ये कौन सी आदि देवी है, इसे शुभंकरी भी कहा जाता है। और मंदिर का निर्माण किसने कराया था? वरमलाट ने कराया था, वरमलाट ने कराया था। खीमल माता हो गया। नेक्स्ट है सुंधा माता। कौन सा है? सुंधा माता। सुंधा माता का जो मंदिर है वो जालोर जसवंतपुरा में है। कहाँ पे है? जालोर जसवंतपुरा में। सुंधा पर्वत पर शीश की पूजा की जाती है। जो सुंधा माता है इनका धड़ नहीं है, केवल शीश की पूजा ही की जाती है। और ये जालोर के ब्राह्मणों की देवी है। जो जालोर है, जालोर के ब्राह्मणों की ये देवी है। राजस्थान का पहला रोपवे शुरू हुआ था। सुंधा माता के लिए इतना सा चीज़ इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान का जो पहला रोपवे है वो कहाँ पे स्टार्ट हुआ है? वो जालोर में सुंधा माता के मंदिर में स्टार्ट हुआ है, ठीक है। आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सुंधा माता को क्विक रिव्यू कर लेते हैं। सुंधा माता का मंदिर जालोर जसवंतपुरा के अंदर है, सुंधा पर्वत पर बना हुआ है। सुंधा माता की केवल शीश की पूजा की जाती है। सुंधा माता जो है जालोर के ब्राह्मणों की देवी है और राजस्थान का पहला रोपवे यहीं पे स्टार्ट हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है चौथ माता। चौथ माता का जो मंदिर है, चौथ माता का बड़बड़ा सवाई माधोपुर के अंदर। चौथ माता का मंदिर कहाँ पे है? चौथ माता का बड़बड़ा सवाई माधोपुर के अंदर। कंजर समाज की कुल देवी है। सुहाग की रक्षा हेतु कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को स्त्रियां उपवास करती है, ठीक है। याद हो गया चौथ माता। चौथ माता का जो व्रत है वो कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को सब करते हैं, सुहाग की रक्षा के लिए किया जाता है वो, ठीक है। कड़वा चौथ जो बोलते हैं वो यही है। तो चौथ माता का जो मंदिर है वो कहाँ पे है? चौथ माता का बड़बड़ा जो है सवाई माधोपुर के अंदर है, ठीक है। कंजर समाज की कुलदेवी है। कौन से? कंजर समाज की कुलदेवी है। सुहाग की रक्षा हेतु कार्तिक कृष्ण चतुर्थ को, कार्तिक कृष्ण चतुर्थ को उपवास रखते हैं। कौन? स्त्रियों द्वारा उपवास रखा जाता है इस दिन, और किसके लिए? अपने सुहाग की रक्षा हेतु रखा जाता है, ठीक है। बड़ली माता। बड़ली माता का मंदिर है आकोला चित्तौड़गढ़ के अंदर, बेड़च नदी के किनारे। दो तिबारियों से बच्चे को निकालने पर बीमारी दूर हो जाती है, ठीक है। तो बड़ली माता का मंदिर कहाँ पे है फ्रेंड्स? बड़ली माता का जो मंदिर है वह है आकोला चित्तौड़गढ़ के अंदर, बेड़च नदी के किनारे है। कौन सी नदी के किनारे? बेड़च नदी किनारे। बड़ली का ब और बेड़च का ब, ब, तो आप इसको कनेक्ट कर लो। बड़ली माता का मंदिर बेड़च नदी के किनारे होगा। कौन से गांव में है? आकोला गांव चित्तौड़गढ़ के अंदर है। यहाँ पे दो तिबारियां हैं, दो तिबारियों के अंदर से अगर आप बच्चे को निकाल लेते हो तो उनकी जो बीमारी होती है वो ठीक हो जाती है। तो बड़ली माता भी एक तरह से बच्चों की संरक्षिका है, ठीक है। लेकिन ये इनका उपनाम नहीं है। बच्चों की संरक्षिका किसको कहा जाता है? शीतला माता को कहा जाता है, ठीक है। तो बड़ली माता क्या है, बच्चों की जो बीमारी होती है वो ठीक हो जाती है। यहाँ पे दो तिबारियाँ बने हुए हैं, उन तिबारियों के अंदर से बच्चों को निकालना होता है। बड़ली माता का मंदिर आंकोला चित्तौड़गढ़ के अंदर और बेड़च नदी के किनारे है। क्लियर। नेक्स्ट है चामुंडा माता। चामुंडा माता का मंदिर कहाँ पे है? जोधपुर के अंदर है, ठीक है। मूर्ति, चामुंडा माता की जो मूर्ति है ना वो चट्टान से स्वतः प्रकट हो गई थी, स्वतः ही प्रकट हो गई थी। चामुंडा माता का मंदिर है जोधपुर के अंदर, जो इनकी मूर्ति है वो चट्टान से स्वयं प्रकट हो गई थी। दुर्गा माता का सातवां अवतार है कौन? चामुंडा माता। चामुंडा माता जो है दुर्गा माता का सातवां अवतार है। प्रतिहारों का इंद्र वंश जो है उनकी कुल देवी है। कौन? चामुंडा माता जो है प्रतिहार वंश के, प्रतिहारों का इंद्र वंश, प्रतिहारों का जो इंद्र वंश है वो अपने कुल देवी है। कौन? चामुंडा माता, ठीक है। सितंबर 2008 के अंदर भगदड़ मचने से 300 लोगों की मृत्यु हो गई थी यहाँ पे, ठीक है। 300 लोगों की मृत्यु हो गई थी। ये याद रखने के लिए कभी आता नहीं है, बस ये मैंने जनरली इसलिए डाला है जिससे आपको चामुंडा माता एकदम से क्विकली याद हो जाएगा, क्योंकि 2008 की घटना को देखते ही आपको याद हो जाएगा कि ये जोधपुर के अंदर है। बेसिकली ये पूछा ये जाता है कि कौन से सिटी या कौन से जिले से है, है ना, मंदिरों के बारे में, लोक देवी के बारे में, तो आपको यही ध्यान रखना है। तो चामुंडा माता जो लोक देवी है वो कहाँ से है? जोधपुर से है। मूर्ति चट्टानों से स्वयं प्रकट हो गई थी। दुर्गा माता का सातवां रूप है कौन? चामुंडा माता जो है दुर्गा माता का सातवां रूप है। प्रतिहारों का इंद्रवंश, प्रतिहारों का इंद्रवंश कुल देवी को मानता है, कुल देवी मानते हैं इनको, कौन? चामुंडा माता को। और 2008 के अंदर भगदड़ मचने से 300 लोगों की मृत्यु हो गई थी, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है शाकंभरी माता। शाकंभरी माता सांभर जयपुर के अंदर, शाकंभरी माता जो लोक देवी है इनका है सांभर जयपुर, ये सांभर जयपुर से रिलेटेड है, ठीक है। चौहान वंशों की कुल देवी है शाकंभरी माता, किसकी? चौहान वंश की कुल देवी है। देवी को देवयानी या सब तीर्थों की नानी, देवयानी या सब तीर्थों की नानी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, इसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सब तीर्थों की नानी कौन है? शाकंभरी माता, दुर्गा माता का दूसरा रूप है ये, ठीक है। शाकंभरी माता भी दुर्गा माता का ही रूप है। तो शाकंभरी माता का मंदिर, ये शाकंभरी माता कहाँ से है? शाकंभरी माता सांभर जयपुर से है। चौहानों की चौहान वंशों की कुल देवी है। चौहान जो वंशज थे, चौहान वंश से है, उनकी कुल देवी कौन है? शाकंभरी माता। इनको देवी, इस देवी को को देवयानी या फिर सब तीर्थों की नानी, देवयानी या फिर सब तीर्थों की नानी कहा जाता है। ठीक है। संकराई माता उदयपुर वाटी झुंझुनू के अंदर। संकराई माता कहाँ पे है? उदयपुर वाटी झुंझुनू। खंडेल वालों की ये कुलदेवी है और शक्र तीर्थ कहा जाता है। ठीक है, खंडेल वालों की कुलदेवी और शक्र तीर्थ कहा जाता है। किसको? संकराई माता को। संकराई माता जो है वो उदयपुर वाटी झुंझुनू से है। ठीक है फ्रेंड्स, खंडेल वालों की उप कुल देवी है, ये ध्यान रखना है। संकराई माता उदयपुर वाटी झुंझुनू से है और खंडेल वालों की कुल देवी है। बाण माता, बाण माता जो है वो है नागदा उदयपुर से। बाण माता नागदा उदयपुर से। मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की कुलदेवी है। बाण माता मेवाड़ से रिलेटेड है। ठीक है, नागदा कहाँ पे है? मेवाड़ के अंदर है। तो बाण माता जो है मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की कुलदेवी है। चित्तौड़गढ़ में भी बाण माता का मंदिर है। महमूद खिलजी ने इस मंदिर को लकड़ियां भरकर आग लगा दी थी। वर्तमान प्रतिमा गुजरात से लाई गई है। ठीक है, बाण माता का जो मंदिर है वो कहाँ पे है? नागदा उदयपुर के अंदर है। मेवाड़ में गुहिल व सिसोदिया वंश की कुल देवी है। कौन? बाण माता। चित्तौड़गढ़ में भी बाण माता का मंदिर है। चित्तौड़गढ़ जो है उसमें भी बाण माता का मंदिर है। महमूद खिलजी ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर इस मंदिर में लकड़ियां भरकर आग लगा दी थी। ठीक है, वर्तमान में जो प्रतिमा है वो गुजरात से लेकर आए हैं। तो बाण माता क्लियर हो गया। किसकी कुल देवी है? मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की। मेवाड़ में दो वंश थे, गुहिल वंशों का जो राज था, गुहिल वंशों की ये कुल देवी है। ठीक है, और महमूद खिलजी ने चित्तौड़गढ़ के अंदर भी इनका मंदिर है, उसमें महमूद खिलजी ने लकड़ियां भरकर आग लगा दी थी, तो वर्तमान प्रतिमा गुजरात से लाया गया है। ठीक है, वीरा तारा माता चौहटन बाड़मेर में। वीरा तारा माता का मंदिर कहाँ पे है? चौहटन बाड़मेर से है ये। इनको वांकल माता भी कहते हैं। क्या कहते हैं? वांकल माता। मंदिर की विशेषता, एक तरफ पर्वत है चट्टान, दूसरी तरफ रेत। पर्वतीय चट्टान है और दूसरी तरफ रेत है। भोपा जाति की कुल देवी है, जो भोपे होते हैं उनकी जाति की ये कुल देवी है। और मेला 3 बार, चैत्र, भाद्रपद, माघ शुक्ला के चतुर्दशी को। ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब एक बार दोबारा से क्विक रिव्यू कर लेते हैं। वीरा तारा माता, वीरा तारा माता कहाँ से है? चौहटन बाड़मेर से है। वीरा तारा माता चौहटन बाड़मेर से। इनको वांकल माता भी कहा जाता है। मंदिर की एक विशेषता है कि एक तरफ तो पर्वत है, चट्टान है, एक तरफ पर्वत चट्टान है और दूसरी तरफ रेत है। ठीक है, भोपे जाति की जो है ये कुल देवी है। कौन? वीरा तारा माता, जो भोपा जाति है उनकी कुल देवी है। मेला जो है इनका 3 बार भरा जाता है, चैत्र, भाद्रपद, माघ शुक्ल चतुर्दशी को। ठीक है फ्रेंड्स, सब चीज़ें I think clear हो रही होगी, मैं क्योंकि डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ा रहा हूँ आपको। फिर आता है नारायणी देवी। नारायणी देवी कहाँ से है? अलवर से। रायगढ़ तहसील में बड़वा डूंगरी की पहाड़ी पर नाइयों की कुल देवी है और मीनाओं की आराध्य देवी है, ठीक है। नारायणी देवी, नारायणी न और नायिका न, इसको कनेक्ट कर लो तो आपको इजी याद रहेगा। तो नारायणी देवी नाइयों की कुल देवी है, नारायणी देवी नाइयों की कुल देवी है और मीनाओं की आराध्य देवी है। रायगढ़ तहसील बड़वा डूंगरी की पहाड़ी पर इनका मंदिर बना हुआ है, ठीक है। आई माता, आई माता कहाँ पे है? बिलाड़ा जोधपुर के अंदर। कहाँ पे है आई माता का? आई माता बिलाड़ा जोधपुर से। रामदेव जी की शिष्या थी। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रामदेव जी की शिष्या कौन सी लोक देवी थी, तो आपको ये ध्यान रखना है, वो है आई माता। गाड़ी है बैलगाड़ी, बचपन का नाम है जीजाबाई, मंदिर है बडेर के अंदर। सिरवी जाति जो है मंदिर को दरगाह कहते हैं और सिरवी जाति की ये कुल देवी भी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो नारायणी देवी एक बार और देख लेते हैं। नारायणी देवी अलवर से है, ठीक है, और नाइयों की कुल देवी है। नारायणी देवी अलवर और नाइयों की कुल देवी, ठीक है। अब आ जाते हैं हम आई माता के ऊपर। आई माता जो है वो बिलाड़ा जोधपुर से है। आई माता बिलाड़ा जोधपुर से, रामदेव जी की शिष्या थी। आई माता जो है वो रामदेव जी की शिष्या थी। तो या आई माता के गुरु कौन थे? रामदेव जी। गाड़ी बैलगाड़ी, ठीक है। बचपन का नाम जीजाबाई, मंदिर बडेर के अंदर। सिरवी जाति जो है मंदिर को दरगाह कहते हैं। सिरवी जाति जो थे इनके मंदिर को दरगाह कहते हैं और ये सिरवी जाति की ही कुल देवी है, ठीक है। रानी सती, रानी सती कहाँ से है? झुंझुनू से रिलेटेड है, ठीक है। बचपन का नाम था इनका नारायणी बाई, झुंझुनू के अग्रवालों की कुल देवी है। नारायणी देवी जो रानी सती है वो झुंझुनू से है। कहाँ से है? झुंझुनू से है। बचपन का नाम है इनका नारायणी बाई है। झुंझुनू के अग्रवालों की कुल देवी है। मेला भाद्रपद अमावस्या को, मेला कब लगता है? भाद्रपद अमावस्या को। इनके पति का नाम है तनधन दास। इनके पति का नाम था तनधन दास, ठीक है। रानी सती को एक बार क्विक रिव्यू कर लेते हैं। रानी सती कहाँ से है? झुंझुनू से है। बचपन का नाम जो है नारायणी बाई है और झुंझुनू के अग्रवालों, झुंझुनू के जो अग्रवालों की कुलदेवी है। मेला भाद्रपद अमावस्या को भरा जाता है और पति है तनधन दास, ठीक है। तनोट माता जैसलमेर, तनोट माता का जो मंदिर है वो कहाँ पे है फ्रेंड्स? जैसलमेर के अंदर है, ठीक है। बहुत अच्छा और बहुत भव्य मंदिर है ये तनोट माता का मंदिर। तो इनके उपनाम क्या है? ये थार की वैष्णो देवी के नाम से जाना जाता है, सैनिकों की देवी के नाम से जाना जाता है, रुमालों की देवी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तनोट माता का उपनाम क्या क्या है, इनको क्या क्या किस किस नामों से जाना जाता है? थार की वैष्णो देवी, सैनिकों की देवी और रुमालों की देवी, ठीक है। विजय स्तंभ भी बना हुआ है, यहाँ पे एक विजय स्तंभ भी बना हुआ है। वैसे विजय स्तंभ कहाँ बना हुआ है?
तो यहाँ पे विजय स्तंभ भी बना हुआ है, ठीक है। थार की वैष्णो देवी है और यहाँ पे विजय स्तंभ भी बना हुआ है। सैनिकों की देवी और रुमालों की देवी। 1965 में जो बमबारी हुई थी, भारत पाक युद्ध हुआ था, जो बमबारी हुई थी भारत पाक युद्ध हुआ था, लेकिन यहाँ पे कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, ठीक है, इस चीज़ को भी ध्यान रखना। तनोट माता का मंदिर क्विक रिव्यू कर लेते हैं एक बार तनोट माता जी को। तो तनोट माता का जो मंदिर है वो कहाँ पे है? जैसलमेर के अंदर है। थार की वैष्णो देवी कहा जाता है, रुमालों की देवी कहा जाता है, सैनिकों की देवी कहा जाता है और विजय स्तंभ भी बना हुआ है। 1965 में बमबारी हुई थी, भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, लेकिन यहाँ पे कोई भी नुकसान नहीं हुआ। तो तनोट माता का मंदिर जैसलमेर के अंदर है, ठीक है फ्रेंड्स। अब जाते हैं हम नागनेजी माता। नागनेजी माता मारवाड़ के राठौड़ों की कुलदेवी, ठीक है। मारवाड़ क्षेत्र जो है, मारवाड़ क्षेत्र के राठौड़ों की कुलदेवी है। मंदिर का निर्माण दूहड़ ने करवाया था, मंदिर का निर्माण दूहड़ ने कराया था। प्राचीन मंदिर बाड़मेर जिले में नगाना गांव में है। 18 भुजाओं वाली प्रतिमा स्थापित है, 18 भुजाओं की। प्राचीन मंदिर कहाँ पे है? नागनेजी माता जो है, नागनेजी माता का प्राचीन मंदिर है बाड़मेर जिले के नगाना गांव के अंदर, 18 भुजाओं वाली प्रतिमा स्थापित है। राव जोधा ने नगाना से मूल मूर्ति मंगाकर जोधपुर में स्थापित कर लिया था, राव जोधा ने, ठीक है। महिषा मर्दिनी का रूप है, महिषा मर्दिनी का रूप है नागनेजी माता का। नागनेजी माता के प्रसिद्ध मंदिर कहाँ कहाँ पे है? नगाना, बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर और किशनगढ़, ये 4 जिले हैं, ठीक है। उसके बाद जो है इनका मेला कब रहता है? माघ शुक्ल एवं भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को। लोक देवता कल्ला जी की कुलदेवी है। कौन? लोक देवता कल्ला जी की ये कुलदेवी है नागनेजी माता। तो नागनेजी माता जो है, एक बार क्विक रिव्यू कर लेते हैं जिससे हमें और भी चीज़ें क्लियर हो जाएगी और याद भी हो जाएगी। जो नागनेजी माता जो है वो मारवाड़ से है और मारवाड़ के जो राठौड़ों की कुल देवी है। नागनेजी माता मारवाड़ के राठौड़ों की कुल देवी है। मंदिर का निर्माण दूहड़ ने करवाया था। प्राचीन मंदिर बागौर जिले में, बाड़मेर जिले में, सॉरी बाड़मेर जिले में नगाना गांव में 18 भुजाओं की प्रतिमा है। कितनी? 18 भुजाओं की। कहाँ पे है? बाड़मेर के अंदर है। राव जोधा ने नगाना से मूल मूर्ति मंगवाकर जोधपुर में स्थापित कर लिया। राव जोधा ने कहाँ पे मंदिर बना लिया? जोधपुर के अंदर। पहले कहाँ पे था? नगाना गांव बाड़मेर के अंदर मंदिर था। किसका? नागनेजी माता का। नागनेजी माता क्या है? मारवाड़ के राठौड़ों की कुलदेवी है, ठीक है। और राव जोधा ने कहाँ पे बना लिया? अब जोधपुर में स्थापित कर लिया। महर्षि मर्दिनी का रूप है। ये किसका रूप है? महर्षि मर्दिनी का रूप है। नागनेजी माता के प्रसिद्ध मंदिर की अगर हम बात करें तो वह है नगाना बाड़मेर के अंदर, बीकानेर के अंदर, जोधपुर के अंदर और किशनगढ़ के अंदर, ठीक है। मेला माघ शुक्ल व भाद्र पद शुक्ल सप्तमी को कब लगता है? मेला माघ शुक्ल व भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को। देवता कौन है? कल्ला जी की कुल देवी है। जो कल्ला जी राठौड़ थे उनकी कुल देवी कौन है? उनकी जो उनकी कुल देवी है नागनेजी माता। ठीक है, तो नागनेजी माता किसकी कुल देवी है? लोक देवता कल्ला जी की। ठीक है फ्रेंड्स, अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट सवांगिया माता। सवांगिया माता का मंदिर कहाँ पे है फ्रेंड्स? जैसलमेर के अंदर है। स्वांगिया माता का मंदिर जैसलमेर के अंदर है। बस इतना से ध्यान रखना आपको, ये इसमें यही पूछा जाएगा। स्वांगिया माता का मंदिर कहाँ से है? जैसलमेर से। इंद्रगढ़ बीजासन माता मंदिर है इंद्रगढ़ बूंदी के अंदर। इंद्रगढ़ में विशाल पर्वत पर बीजासन माता का मंदिर है। ठीक है, तो इसमें भी यही ध्यान रखना है, इंद्रगढ़ बीजासन माता, इंद्रगढ़ बीजासन में बीजासन माता का मंदिर है। तो इंद्रगढ़ कहाँ पे आता है? बूंदी के अंदर आता है। इंद्रगढ़ में विशाल पर्वत है बीजासन पर्वत, और बीजासन पर्वत पर ही माता का मंदिर है। ठीक है, केवाई माता मंदिर है किनसरिया गांव। मंदिर कहाँ पे है केवाई माता का? किनसरिया गांव के अंदर। निर्माण दुर्लभ राज ने, दहिया राजवंश की कुलदेवी है। उपनाम किनसरिया माता। उपनाम क्या है? किनसरिया माता, क्योंकि किनसरिया गांव के अंदर ही है। केवाई माता जो है किनसरिया गांव के अंदर है, इनका उपनाम भी किनसरिया माता है, नागौर से है और इनका निर्माण जो है दुर्लभ राज ने कराया था। दहिया राजवंश की कुलदेवी है। जो दहिया राजवंश है उनकी कुलदेवी कौन है? केवाई माता। केवाई माता का उपनाम किनसरिया माता क्यों हुआ? क्योंकि ये किनसरिया गांव से ही है। किनसरिया गांव कहाँ पे है? नागौर के अंदर है। मंदिर का निर्माण दुर्लभ राज ने कराया था और दहिया राजवंश की कुलदेवी है। ठीक है, बदाना माता कोटा से। बदाना माता कोटा से, कोटा के शासकों की कुलदेवी। कोटा के जो शासक है उनकी एक कुलदेवी है। तांत्रिक विद्या से इलाज किया जाता था। बदाना माता जो है वो कोटा से है, कोटा के शासकों की एक कुलदेवी है और तांत्रिक विद्या से यहाँ पे इलाज किया जाता था। ठीक है, बदाना माता क्लियर हो गया। कोटा, कोटा के किसके? शासकों की कुलदेवी और तांत्रिक विद्या से इलाज। ब्राह्मणी माता सोरसेन 12। ब्राह्मणी माता जो है वो सोरसेन 12 से है। माता के अग्रभाग की पूजा नहीं की जाती किंतु पीठ की पूजा की जाती है। एकमात्र ऐसी देवी जिनकी पीठ की पूजा की जाती है वो है ब्राह्मणी माता या वो है ब्राह्मणी देवी। माघ शुक्ल सप्तमी में गधों का मेला भरा जाता है। ठीक है, गधों का मेला किसकी याद में और कहाँ भरा जाता है? गधों का मेला ब्राह्मणी माता की याद में भरा जाता है। माघ शुक्ल सप्तमी में कब भरा जा रहा है? माघ शुक्ल सप्तमी में गधों का मेला भरा जाता है। क्लियर। सोरसेन 12 के अंदर है, इनकी पीठ की पूजा की जाती है। आवरी माता, अन्य नाम है अनावरी माता और लकवे से ग्रसित व्यक्ति का इलाज किया जाता है। तीसरा निकुंभ जोधपुर के अंदर इनका मंदिर है। इनका जो स्थल है वो क्या है? निकुंभ चित्तौड़गढ़। आवरी माता, अन्य नाम है अनावरी माता, अनावरी माता।
आसावरी माता, सॉरी आसावरी माता, आसावरी माता, आसावरी, आशा पूर्ण होती है या आसावरी माता कहा जाता है। किसको? आवरी माता को आप आसावरी माता के नाम से भी जान सकते हैं। लकवे से ग्रसित जो व्यक्ति होगा उसका इलाज किया जाता है यहाँ पे, और ये कहाँ पे है? निकुंभ चित्तौड़गढ़ के अंदर है। ठीक है फ्रेंड्स। हिंगलाज माता, हिंगलाज माता जो है जैसलमेर के लोदरवा स्थान में हिंगलाज माता के मंदिर है, वर्तमान में यह भूमिगत हो गया है। हिंगलाज माता जो है ये कहाँ पे है? जैसलमेर में लोदरवा स्थान में है। जैसलमेर का जो लोदरवा स्थान है वहाँ पे है और हिंगलाज माता का मंदिर है, लेकिन वर्तमान में ये भूमिगत हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है ज्वाला माता। ज्वाला माता जो है वो जोबनेर जयपुर में स्थित है। ज्वाला माता की जालपा देवी के नाम से भी जाना जाता है। ज्वाला माता को जालपा देवी के नाम से भी जाना जाता है। खंगारोत शासकों की कुल देवी भी कहते हैं। मेला चैत्र व आश्विन नवरात्रों में, मेला कब लगता है? चैत्र व आश्विन नवरात्रों में। ज्वाला माता, ज्वाला माता कहाँ से है? जोबनेर जयपुर से, जोबनेर जयपुर में स्थित है। ज्वाला माता का जो स्थान है वो जोबनेर जयपुर, ज ज ज, ज्वाला का ज, जोबनेर का ज, जयपुर का ज, जोबनेर जयपुर। ज्वाला माता की जालपा देवी के नाम से, ज्वाला माता को फिर ज जालपा देवी के नाम से भी जाना जाता है। खंगरोत शासकों की कुल देवी भी है। किसकी? खंगारोत, खंगारोत जो शासक है उनकी कुल देवी भी है और मेला चैत्र व आश्विन नवरात्रों में भरा जाता है। ज्वाला माता जोबनेर जयपुर से, इनका अन्य नाम जालपा देवी और खंगारोत शासकों की कुलदेवी, मेला चैत्र व आश्विन नवरात्रों में ज्वाला माता का भी। ठीक है। आशापुरा माता, आशापुरा माता का मंदिर है मोदरा जो जालोर के अंदर। आशा पूर्ण करने वाली देवी को आशापुरा देवी भी कहा जाता है। जालोर के चौहान शासकों की ये कुलदेवी है। उपनाम मोदर माता, मोदरा माता, बड़े उदर वाली देवी और महोदरी, महोदरी ये इनके उपनाम है। तो आशापुरा माता, आशापुरा माता का मतलब क्या है? ऐसी देवी जो आपके आशा पूर्ण कर दे, उसको आशा देवी माता कहा जाता है। और कहाँ पे है? मोदरा जालोर के अंदर इनका मंदिर है। जालोर के चौहान, जालोर के जो चौहान है उनकी एक कुलदेवी है। उपनाम क्या है? मोदरा माता, बड़े उदर वाली देवी और महोदरी, महोदरी। ठीक है। अब आते हैं अर्बुदा माता। अर्बुदा माता का जो मंदिर है वो सिरोही जिले में माउंट आबू में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? माउंट आबू में। कौन से जिले में? सिरोही जिले में। अर्बुदा माता का मंदिर, अर्बुदा साउंड यार आबू से हो रहा है, अर्बुदा आबू। तो अर्बुदा माता का मंदिर आबू किस में है? आबू में कहाँ पे? सिरोही जिले में है। ठीक है। उदर देवी के नाम से भी जाना जाता है, अधर देवी, अधर देवी के नाम से भी जाना जाता है। राजस्थान की वैष्णो भी कहा जाता है। तो अर्बुदा माता का मंदिर कहाँ पे होगा? अरबू माउंट आबू। तो अर्बुदा माता का मंदिर माउंट आबू के अंदर है। उधर देवी के नाम से भी, अधर, उधर नहीं सॉरी, अधर देवी के नाम से भी जाना जाता है और राजस्थान की वैष्णो भी कहते हैं। ठीक है। तुलजा भवानी, तुलजा भवानी का मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है। निर्माण बनवीर ने करवाया है। छत्रपति शिवाजी के वंश की कुलदेवी है।
तुलजा भवानी का मंदिर कहाँ पे है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है। ठीक है फ्रेंड्स, तुलजा भवानी का मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर है, जो इनका निर्माण बनवीर ने कराया था। छत्रपति शिवाजी के वंश की ये कुलदेवी है। कौन? तुलजा भवानी जो है छत्रपति शिवाजी के वंश की कुलदेवी है। लटियाला माता, लटियाला माता कहाँ पे है? फलोदी जोधपुर के अंदर। लटियाला माता का मंदिर है फलोदी जोधपुर के अंदर। उपनाम है खेजड़बेरी राय भवानी, खेजड़बेरी राय भवानी। कल्ला राठौड़ों की ये कुलदेवी है। कौन? लटियाल माता जो है कल्ला राठौड़ों की कुलदेवी है। ठीक है फ्रेंड्स, लटियाला माता मंदिर फलोदी जोधपुर के अंदर है। उपनाम खेजड़बेरी राय भवानी और कल्ला राठौड़ों की कुलदेवी है। अन्य मंदिर, अभी कुछ छोटे मंदिर है जिन्हें हमें माता के साथ में देवी के साथ में उनका जो स्थान है वो हमें ध्यान रखना है। ठीक है, भंवर माता छोटी सांदरी प्रतापगढ़, परमेश्वरी माता कोलायत बीकानेर, सच्चियाई माता ओसिया जोधपुर, ओसवाल समाज की कुलदेवी है। ओसिया माता जो है ओसवाल। अब सच्चियाई माता कहाँ पे है? ओसिया जोधपुर के अंदर। ओसिया ओसवाल, ओसिया ओसवाल, ओ कनेक्ट कर लो, ओसवाल समाज की ये कुलदेवी है। कौन? सच्चियाई माता। भावल माता, भावल माता जो है वो भावल गांव के अंदर है। भावल माता भावल गांव नागौर के अंदर है। कौन से गांव में? भावल गांव में। मनसा माता खेतड़ी व सीकर के मध्य। मनसा माता का जो मंदिर है वो खेतड़ी व सीकर के मध्य है। राजेश्वरी माता भरतपुर के शासकों की देवी है। राजेश्वरी माता क्या है? भरतपुर के शासकों की देवी। देवरे लोक देवियों के जो पूजा स्थल होता है उसको देवी कहा जाता है, देवरे कहा जाता है। लोक देवियां जो है उनके पूजा स्थल को देवरे कहा जाता है। ठीक है, तो एक क्विक रिव्यू करते हैं हम इनका। अन्य मंदिर जो जो और मंदिर रह गए हैं उनके बारे में एक बार पढ़ लेते हैं। भंवर माता, भंवर माता का मंदिर छोटी सांदरी प्रतापगढ़ के अंदर है। छोटी सांदरी कहाँ पे है? प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ में किनका मंदिर है? भंवर माता का मंदिर है। परमेश्वरी माता कोलायत बीकानेर के अंदर है। सच्चियाई माता ओसिया जोधपुर, ओसवाल समाज की कुलदेवी है। ओसियाई जो है ओसियाई जोधपुर, ओसियाई जोधपुर ओसवाल समाज की। तो सच्चियाई माता जो है वो ओसवाल समाज की कुलदेवी। भावल माता भावल गांव, भावल माता भावल गांव नागौर। मनसा माता खेतड़ी व सीकर के मध्य। राजेश्वरी माता भरतपुर के शासकों की देवी। राजेश्वरी माता भरतपुर के शासकों की देवी। देवड़े लोक देवियों की जो पूजा स्थल है, ठीक है, लोक देवियों के पूजा स्थल को देवरे कहा जाता है। ठीक है, देवड़ा लोक देवताओं के पूजा स्थल को देवड़ा और देवड़े लोक देवियों के पूजा स्थल को देवड़े कहा जाता है। देवड़ा हमने कल पढ़ा था जब लोक देवता के बारे में हम पढ़ रहे थे। ठीक है, मनसा देवी मंदिर कहाँ पे है? खेतड़ी झुंझुनू के अंदर, हर्ष की पहाड़ के मध्य स्थित है। मनसा देवी का जो मंदिर है खेतड़ी झुंझुनू वह हर्ष पर्वत के मध्य स्थित है। शेखावटी की देवी है। मेला नवरात्रों में लगता है। प्राचीन नगर आमेर है और ढाई पंथी समुदाय दादूपंथी सूरदास जी ने, दादूपंथी जो सूरदास जी थे उन्होंने यहाँ पे तपस्या की थी। ठीक है फ्रेंड्स, उन्होंने यहाँ पे तपस्या की थी। तो हम मनसा देवी के मंदिर को एक बार दोबारा से पढ़ते हैं। मनसा देवी का जो मंदिर है वो कहाँ पे? खेजड़ी, झुंझुनू व हर्ष की पहाड़ियों के बीच में स्थित है। कहाँ पे है मंदिर? खेतड़ी, झुंझुनू व हर्ष की पहाड़ियों के मंदिर स्थित है, हर्ष की पहाड़ियों के मध्य स्थित है। और शेखावटी की ये देवी है। किसकी? शेखावटी की देवी है। मेला नवरात्रों में भरा जाता है। प्राचीन मंदिर आमेर और जयपुर है। प्राचीन मंदिर जो है आमेर के अंदर जयपुर है। दादूपंथी समुदाय जी ने यहाँ पे तपस्या भी की थी। कहाँ पे? मनसा देवी में। जोगनिया माता डाकुओं की इष्ट देवी। ठीक है, जोगनिया माता का माता भीलवाड़ा से है। कहाँ से है? भीलवाड़ा से। डाकुओं की इष्ट देवी है और मनोकामना पूर्ण होने पर लोग यहाँ पे मुर्गे छोड़ के जाते हैं। क्या छोड़ देते हैं? मुर्गे छोड़कर जाते हैं। ठीक है, तो जोगनिया माता सिंपल है, किसकी? डाकुओं की कुल देवी है। डाकुओं की जो कुल देवी है या इष्ट देवी है उसको, या सॉरी फ्रेंड, डाकुओं की कुल देवी या इष्ट देवी कहा जा सकता है। मनोकामना पूर्ण होने पर मुर्गे छोड़कर जाते हैं। ठीक है, धनोप माता भीलवाड़ा के अंदर है। राजा धुंध की सवारी थी और राजा धुंध की कुल देवी थी, राजा धुंध की। ठीक है, धनोप माता जो है वो भीलवाड़ा से है। राजा धुंध की सवारी थी, राजा धुंध की कुलदेवी भी थी। मेला चैत्र मास में भरा जाता है। धनोप माता का जो मेला है वो चैत्र मास में भरा जाता है। क्लियर। भीलवाड़ा राजा धुंध की नगरी थी, राजा धुंध की कुलदेवी भी थी और चैत्र मास में भरा जाता है। सुगाली माता ठाकुर कुशाल सिंह या 1857 की देवी। सुगाली माता के लिए इंपॉर्टेंट है। सुगाली माता को 1857 की क्रांति की देवी कहा जाता है। और दूसरा ठाकुर कुशल सिंह की ये कुशल सिंह की ये कुशल सिंह की ये लोक देवी है, इष्ट देवी है। ठीक है, ठाकुर कुशल सिंह 10 सिर व 54 हाथों वाली देवी, 10 सिर है और 54 हाथ है। चंपावतों की कुल देवी, किसकी? चंपावतों की कुल देवी है। वर्तमान में मूर्ति पाली के म्यूजियम में है। वर्तमान में जो मूर्ति है वो पाली के म्यूजियम में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, सुगाली माता जो है ठाकुर कुशाल सिंह और 1857 की देवी कहा जा सकता है। 10 सिर व 54 हाथों वाली थी। चंपावतों की ये कुल देवी है। वर्तमान में मूर्ति पाली में के म्यूजियम में रखी गई है। सुगाली माता की जो मूर्ति है वो कहाँ रखी गई है फ्रेंड्स? वो रखी गई है म्यूजियम के अंदर, पाली के म्यूजियम में रखी गई है। ठीक है, ठाकुर कुशाल सिंह की ये ठाकुर कुशाल सिंह की कुल देवी है। सुगाली माता जो है ठाकुर कुशाल सिंह की कुल देवी है। 1857 की क्रांति की देवी कहा जाता है, चंपावतों की कुल देवी, और वर्तमान में जो मूर्ति है वो पाली म्यूजियम में है। घेवर माता, घेवर माता से ये इंपॉर्टेंट है। राजसमंद झील के पास में स्थित है। राजसमंद झील की नींव घेवर माता ने ही रखी थी और हाथ में जलती हुई ज्वाला लेकर, हाथ में हुई ज्वाला लेकर ये सती हुई थी। ठीक है, कौन? घेवर माता। घेवर माता कहाँ पे स्थित है? राजसमंद झील पर स्थित है। राजसमंद झील के पास में नींव की जो राजसमंद झील की जो नींव है वो घेवर माता ने ही रखी थी और हाथ में जलती हुई ज्वाला लेकर ये सती हुई थी। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो लोक देवियों वाला जो चैप्टर है, लोक देवियों वाला जो पार्ट था वो पूरा कंप्लीट हो गया है। हमने राजस्थान के जितने भी लोक देवियां हैं उनको हमने डिटेल में स्टडी की है। एक एक का जिला कहाँ से है, किसकी कुल देवी है, कि कौन से वंश से रिलेटेड है और कब इनका मेला भरा जाता है। इस वीडियो के बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा क्योंकि यही क्वेश्चन मोस्टली पूछे जाते हैं। ठीक है, अब देखो, अब हमें ना कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है यहाँ पे, उनको सॉल्व करेंगे। जैसे हम इन क्वेश्चंस के आंसर या इन क्वेश्चंस को हम पढ़ेंगे तो आपको इनके आंसर ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली आप इनके आंसर बता सकते हो। क्यों? क्योंकि आपने अगर अभी पूरा वीडियो देखा है तो आप इनके सारे क्वेश्चन खुद सॉल्व कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम ये स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मुझे लगता है कि ये पेपर में आ सकते हैं और कुछ जो क्वेश्चंस इसमें वो हैं जो रिपीटेड हुए हैं, जो पेपर में बार बार आते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सगुन चिड़ी को किस लोक देवी का स्वरूप मानते हैं? आयड़ माता। ठीक है, सगुन चिड़ी को किस लोक देवी का स्वरूप माना जाता है? आयड़ माता का। अलवर की जो लोक देवी है वो कौन है? जिलानी माता। जोधपुर के कुल देवी राठौड़ों की कौन सी है? नागनेजी माता। बाण माता कुल देवी की आराधना कौन करता है? कहाँ पे होती है? मेवाड़ के अंदर होती है। सबसे लंबा लोकगीत किस देवी का है? जीर्ण माता का है। कौन सा है? चिरंजा। सचियाई माता ओसवालों की कुल देवी है। ठीक है, सचियाई माता जो है ओसवालों की कुल देवी है। आशापुरा माता किस वंश की देवी है? चौहान की। आशापुरा जो माता है वो चौहान वंश की कुल देवी है। राजनीतिक व मंत्री पद के लिए पूजे जाने वाली देवी है ब्राह्मणी देवी। ठीक है, एक बार हम इनका क्विक रिव्यू करते हैं। सगुन चिड़ी को किस देवी का स्वरूप माना जाता है? आयड़ माता का। अलवर की लोक देवी जिलानी माता। जोधपुर के कुल देवी राठौड़ों की, जोधपुर के जो राठौड़ है उनकी कुल देवी कौन है? नागनेजी माता। नागनेजी माता का मंदिर सबसे प्राचीन मंदिर नगाना गांव बाड़मेर के अंदर है और इनका मंदिर जोधपुर में भी है और इनका मंदिर बीकानेर के अंदर भी है। ठीक है, जोधपुर के कुल देवी है, जोधपुर के जो राठौड़ है उनकी ये कुल देवी है कौन? नागनेजी माता। बाण माता कुल देवी है किसकी? मेवाड़ वंश की। जो बाण माता है वो मेवाड़ की कुल देवी है। ठीक है, सबसे लंबा लोकगीत किस देवी का है? जीन माता का है, जीन माता। सच्चियाई माता का क्या सच्चियाई माता जो है वो ओसवालों की कुल देवी है। ठीक है, मैंने आपको बताया था सच्चियाई माता जो है वो ओसवालों की कुल देवी है। आशापुरा आशापुरा माता जो है चौहान वंश की कुलदेवी है। राजनीतिक मंत्री पद पाने के लिए पूजे जाने वाली देवी कौन है? ब्राह्मणी देवी। राजनीतिक या मंत्री पद पाने के लिए ब्राह्मणी देवी को पूजा जाता है। सावित्री माता का मंदिर किस पहाड़ी में है? रत्नागिरी पहाड़ी पर है। ठीक है, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ हुआ है। सावित्री माता का मंदिर रत्नागिरी पहाड़ी पर है। सुगाली माता किसकी कुल देवी है? आउवा के ठाकुर परिवार की। ठीक है, कुशाल सिंह, अभी मैंने आपको बताया था कुशाल सिंह और सुगाली, तो सुगाली और किससे? 1857 की क्रांति से। तो सुगाली माता किसकी कुल देवी है? आउवा के ठाकुर परिवार की। ठीक है, एकमात्र मंदिर जहां देवी की पीठ की पूजा की जाती है तो ब्राह्मणी देवी का मंदिर है वो। तो ब्राह्मणी देवी की जो मूर्ति है उनकी पीठ की पूजा की जाती है, तो ये एकमात्र ऐसा मंदिर है। ठीक है, और ब्राह्मणी देवी से हमने एक चीज़ अभी ये भी पढ़ा, राजनीतिक व मंत्री पद पाने के लिए पूजा की जाती है किस देवी कौन सी थी? वो ब्राह्मणी देवी थी। लोक देवी रामदेव जी की शिष्या थी। ऐसी लोक देवी जो रामदेव जी की शिष्या थी आई माता, मैंने आपको ये पहले ही पढ़ाया था। आई माता जो है वो लोकदेव रामदेव जी के की शिष्या थी। ठाला क्या कहते हैं? 7 देवियों का सम्मिलित स्वरूप जो होता है उसको ठाला कहते हैं। राष्ट्रीय सेना किस देवी का उपनाम है? लटियाला माता। लटियाल माता जो अभी हमने पढ़ा था उसको राष्ट्रीय सेना भी कहा जाता है। वियातारा माता भोपो की कुल देवी का मंदिर किस जिले में है? बाड़मेर के अंदर है। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने पढ़ लिया है। एक बार हम इनका क्विक रिव्यू कर लेते हैं, जो भी हमने अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़े हैं तो वो कौन कौन से हैं। सगुन चिड़ी को किस देवी का स्वरूप माना जाता है? सगुन देवी को आयड़ माता का स्वरूप माना जाता है। अलवर की लोक देवी कौन है? जिलानी माता। जोधपुर के राठौड़ों की कुल देवी कौन है? नागनेजी माता। बाण माता जो है वो जो कुल देवी किसकी है, ये कहाँ पर आराधना की जाती है? मेवाड़ में सिसोदिया व गुहिल वंश की कुल देवी है बाण माता। सबसे लंबा लोकगीत किस देवी का है? जीन माता का, चिरंजा। उसके बाद सचियाई माता ओसवालों की कुल देवी। आशापुरा माता जो है चौहान वंश की कुल देवी है। ठीक है, राजनीतिक व मंत्री पद पाने के लिए पूजे जाने वाली देवी कौन है? ब्राह्मणी देवी। एकमात्र मंदिर जिनकी पीठ की पूजा की जाती है ब्राह्मणी देवी। सावित्री माता का मंदिर किस पहाड़ी पर है? रत्नागिरी पहाड़ी पर। सुगाली माता किसकी कुल देवी है? आउवा के ठाकुर परिवार की। ठीक है, रामदेव जी की शिष्या कौन थी? ऐसी लोक देवी जो रामदेव जी की शिष्या थी वो कौन है? आई माता। ठाला का मतलब क्या है? ठाला एक शब्द है, इसका मतलब राजस्थान में क्या होता है? 7 देवियों का सम्मिलित स्वरूप, उसको ठाला कहते हैं। राष्ट्रीय सेना किस देवी का उपनाम है? लटियाल देवी का। वियातारा माता भोपो की कुल देवी है, इनका मंदिर कहाँ पे है? बाड़मेर के अंदर है इनका मंदिर। ठीक है, अब कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको देखते हैं। किस लोक देवी के मंदिर में वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? सीता माता। सीता माता अभ्यारण्य आपने सुन रखा होगा, ये प्रतापगढ़ के अंदर है।
तो किस लोक देवी के मंदिर में वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? तो आंसर होगा आपका सीता माता। दधिमती माता का संबंध किस स्थान से है? गोठ मांगलोद से है। जालोर के सोनगरा चौहान की कुल देवी महोदरी माता, अन्य नाम आशापुरा देवी। ठीक है, जालोर के सोनगरा जो चौहान है उनके कुल देवी महोदरी माता भी आ सकता है पेपर में जो ऑप्शन के अंदर, या आशापुरा देवी भी आ सकता है। तो आशापुरा देवी और महोदरी देवी एक ही नाम है। ठीक है, आई माता किसकी कुल देवी है? सिरवी जाति की कुल देवी, और सिरवी जाति इनके मंदिर को दरगाह कहते हैं। ठीक है, इनकी कुल देवी है। दधिमती माता का मंदिर किस जिले में है? नागौर के अंदर है। दधिमती माता का जो मंदिर जो है गोठ मांगलोद नागौर के अंदर है। चौथ माता का मंदिर किस जिले में है? चौथ का बड़बड़ा सवाई माधोपुर के अंदर है। छींक माता का मंदिर किस जिले में है? जयपुर के अंदर है। किस लोक देवी को अधर देवी भी कहते हैं? अर्बुदा देवी। अर्बुदा देवी का मंदिर कहाँ पे है? माउंट आबू के अंदर है। सांबर में किस देवी का मंदिर है? शाकंभरी माता। सांबर के चौहानों की कुल देवी शाकंभरी माता। चौहान वंश की कुल देवी शाकंभरी देवी। जमवाई माता का प्राचीन नाम जामवंती, क्या था? जामवंती। राजसमंद झील की नींव किसने रखी थी? घेवर माता ने रखी थी, अभी अभी पढ़ा हमने। रानी सती का मंदिर कहाँ है? झुंझुनू के अंदर है। किस लोक देवी को मंदिर में ज्योति से केसर टपकता है? आई माता बिलाड़ा से। ठीक है फ्रेंड्स, आपकी अभी आप देख रहे हो ये क्वेश्चन जो बहुत इजी वे में लग रहे हैं आपको, क्योंकि आपने पूरा टॉपिक अगर ध्यान से पढ़ा है तो ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी लग रहे हैं, लगता है ये क्वेश्चन हमें सब याद ही हो गए हैं। शीतला माता का वाहन क्या है? गधा। इनका पुजारी कौन होता है? कुम्हार। इनके हम पूजा करते हैं उस दिन हम क्या खाते हैं? बासोड़ा। उस दिन हम घर में जो है चूल्हा नहीं जलाते हैं। बच्चों की संरक्षिका इनका उपनाम है, ठीक है, अन्य नाम है, ठीक है, ये ऐसे याद हो रहे हैं। चाकसू में शीतला माता के मंदिर का निर्माण किसने कराया था? माधो सिंह ने कराया था। कछवाहा वंश की जो कुल देवी है वो कौन है? जमवाई माता है। बड़ली माता का मंदिर आंकोला गांव चित्तौड़गढ़ के अंदर है, ठीक है। और यहाँ पे दो वो होते हैं तिबड़ाई होते हैं जिनके अंदर से बच्चों को निकाला जाता है, जिससे बच्चों की बीमारियां ठीक हो जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक बार हम इनका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। यस, किस लोक देवी के मंदिर में वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? कौन है वो? सीता माता प्रतापगढ़ के अंदर। ठीक है, किस लोक देवी के मंदिर में वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? सीता माता प्रतापगढ़। दधिमती माता का संबंध किस स्थान से है? गोठ मांगलोद से है, और ये कहाँ पे है? नागौर में है। जालोर के सोनगरा चौहान की कुल देवी महोदरी या आशापुरा देवी एक ही चीज है, एक ही नाम है। आई माता किसकी कुल देवी थी? सिरवी जाति की। और सिरवी जाति क्या करते थे? इनके मंदिरों को दरगाह बोलते थे। दधिमती माता का मंदिर किस जिले में है? नागौर के अंदर है। चौथ माता का मंदिर किस जिले में है? सवाई माधोपुर या चौथ माता का बड़बड़ा सवाई माधोपुर। छींक माता का मंदिर जयपुर के अंदर। किस लोक देवी को अधर देवी भी कहते हैं? अर्बुदा देवी को। सांभर में किस देवी का मंदिर है? शाकंभरी माता का। चौहान वंश सांभर शाकंभरी ऐसे कनेक्ट कर सकते हो, बहुत ईजी है इसको याद करना। सांभर में किस देवी का मंदिर है? शाकंभरी माता का। चौहान वंश की कुल देवी शाकंभरी माता। जमुवाई माता का प्राचीन नाम जामवंती। राजसमंद झील की नींव किस लोक देवी ने रखा? घेवर माता ने। रानी सती का जो मंदिर है वो कहाँ पे है? झुंझुनू। ये रानी है, रानी सती का मंदिर कहाँ पे है? झुंझुनू के अंदर। किस लोक देवी के मंदिर की ज्योति से केसर टपकता है? आई माता बिलाड़ा से, ठीक है। फिर शीतला माता का वाहन क्या है? गधा। चाकसू में शीतला माता के मंदिर का निर्माण किसने कराया था? माधो सिंह ने। कछवाहा वंश की जो कुल देवी है वो कौन है? जमवाई माता है। बड़ली माता का मंदिर आकोला गांव चित्तौड़गढ़ के अंदर है, ठीक है फ्रेंड्स। कुछ और भी है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनको हम फटाफट देख लेते हैं। जैसलमेर के भाटी शासक की कुलदेवी स्वांग्या माता। जैसलमेर में जो भाटी शासक है उनकी कुलदेवी स्वांग्या माता। आमेर में शीला देवी मंदिर का निर्माण मान सिंह प्रथम ने कराया था। आमेर में शीला देवी का जो मंदिर बना हुआ है उसका निर्माण मान सिंह प्रथम ने। चेचक की देवी शीतला माता। चेचक की देवी शीतला माता। खंडित प्रतिमा की पूजा शीतला माता की पूजा की जाती है। किस देवी के ऊपरी हिस्से में 5 प्रतिमा है? शीला देवी के। सुंदा माता का मंदिर जालोर में। बीकानेर में राठौड़ों की कुल देवी करणी माता। चारणों की कुल देवी करणी माता, ठीक है। लांगुरिया गीत किस लोक देवी का है? केला देवी। केला देवी कहाँ पे है? करौली में। कौन सा गीत है? लांगुरिया गीत। किस लोक देवी के मंदिर को मठ कहते हैं? करणी माता के मंदिर को मठ कहा जाता है। जीन माता कौन से राजपूत वंश की आराध्य देवी है? चौहान वंश की। आजीवन ब्रह्मचारिणी बनकर घोर तपस्या करने वाली लोक देवी जीन माता। जीन माता के मंदिर का निर्माण किसने कराया था? राजा हटड़ ने कराया था, ठीक है। रानी सती का जो वास्तविक नाम है नारायणी। और नकटी माता का जो मंदिर किस जिले में है? जयपुर के अंदर, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको भी एक बार हम क्विक रिव्यू कर लेते हैं इसका। तो हाँ, ये रहा। जैसलमेर के भाटी शासक की कुल देवी स्वांग्या माता। जैसलमेर के भाटी शासक की कुल देवी जो है वह है स्वांग्या माता। आमेर में शीला देवी का मंदिर का निर्माण मानसिंह प्रथम ने कराया था। चेचक की देवी शीतला माता। चेचक की देवी कौन है? शीतला माता। जो खंडित प्रतिमा की पूजा किसकी की जाती है? शीतला माता की। शीतला माता की जो खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। किस देवी के ऊपरी हिस्से में 5 प्रतिमा है? शीला देवी। सुंधा माता का मंदिर जालोर के अंदर है। बीकानेर में राठौड़ों की कुल देवी करणी माता है। चारणों की कुल देवी करणी माता है।
लांगुरिया गीत किस लोक देवी का है? केला देवी का। केला देवी का मंदिर करौली। जीन माता कौन से राजपूत वंश की आराध्य देवी है? चौहान की। आजीवन ब्रह्मचारिणी बनकर घोर तपस्या कर लोक देवी बनी कौन? जीन माता। जीन माता के मंदिर का निर्माण राजा हटड़ ने कराया। रानी सती का वास्तविक नाम क्या था? नारायणी। नकटी माता का मंदिर किस जिले में है? जयपुर के अंदर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये पूरा टॉपिक प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस राजस्थान के लोक देवियां का जो चैप्टर था ये पूरा कंप्लीट हो गया है। आप इस वीडियो को एक बार दो बार अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, सारी चीज़ें आपके माइंड में एकदम से सेट हो जाएगी, क्योंकि मैंने इतने बार एक एक चीज़ को रिपीट किया है जिसको अगर आप सुनोगे तो आपके माइंड में ऑटोमेटिकली ये चीज़ें फिट हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। आप मुझे बताएं कौन से टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो जल्दी चाहिए। अदरवाइज़ मैं अब राजस्थान के जो दुर्ग है उनका जो सीरीज है वो चालू करने वाला हूँ। राजस्थान की स्थापत्य कला के ऊपर एक एक करके वीडियो बनाऊंगा और वो मैं इसके ऊपर अपलोड करूंगा। ठीक है, तो अब आप इस वीडियो को देखो, इसके ऊपर स्टडी करो, इसके नोट्स बनाओ, इसको दो बार सुनो। नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, दो बार अगर आप इसको सुन लोगे तो भी आपका ये पूरा जो वीडियो है, ये जो राजस्थान की लोक देवियों के बारे में पूरा जो ये चैप्टर है ये आपको पूरा याद हो जाएगा, इसमें कहीं भी कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही, फिर हम कल मिलते हैं। ओके।